नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचास वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये जॉब में है, गवर्नमेंट जॉब में है और जानना चाहती है आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छे खराब योग है, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा। पहली पॉजिटिव चीजों को दिखाया जाएगा, फिर आपकी नेगेटिव चीजों को दिखाया जाएगा, फिर आपके क्वेश्चंस पर चलूंगा, फिर कुछ उपाय का चर्चा करूंगा, आगे आपके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण किया जाएगा। तो वीडियो काफी महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। बहुत सी रोचक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि इस हथेली पर कुछ ऐसी अवस्था बन रही है जिसके रहने मात्र व्यक्ति बहुत ज्यादा होते भाग्यशाली, और ऐसे भाग्यशाली होते कि जिस भी घर में ऐसे व्यक्ति रहेंगे उस घर में पैसे की मूलतः दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये कमाएंगे, ऑब्वियसली घर के सभी मेंबर्स को उसका सुख मिलेगा। तो ऐसी कौन सी अवस्था थी? तो इनके हथेली पर बन रहा जबरदस्त money triangle. बहुत ही कम हथेली पर ऐसी money triangle वाली अवस्था देखने को मिलती है। तो चीजों को देख लीजिए, समझ लीजिए। इसके उपरांत भी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो इस हथेली पर मौजूद हैं। तो आइए इनके पॉजिटिविटी को हम देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं उस साइंस की बात करता हूं जिस साइन के विषय में मैंने आपको भी बताया, जस्ट बताया। देखो, स्ट्रांग money triangle, मतलब ये तो गजब हो गया। गजब का money triangle आपके हाथ पर, बुध रेखा बेसिकली अच्छी है और इसी आधार पर ये वाली बन रही है money triangle, और यहां से एक ग्रेटर ट्रायंगल भी बड़ा जबरदस्त आपके हथेली पर बना है। तो ये एक एक्सट्रीम पॉजिटिविटी में काउंट होता है, एक्सट्रीम पॉजिटिविटी में। यहां पर से हम इसके अच्छे ही फल देखते हैं जातक के जिंदगी पर। तो ये चीजें आपने समझ ली। उसके उपरांत एक स्ट्रांग फेट लाइन, जो कि ये भी बहुत ज्यादा खतरनाक है आपके हथेली पर, इवन जबरदस्त भाग्य रेखा इसको हम कहते हैं। और आगे आपकी भाग्य रेखा का ब्रांच जो कि जिंदगी के लास्ट तक जा रही है, तो भाग्य रेखा उत्तम आपकी हथेली पर मौजूद, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। उसके बाद एक और देखो भाग्य रेखा सी बन रही है इनके हाथ पर, और ये बड़ी खतरनाक बन रही है, जिंदगी के लास्ट तक है। तो दोहरी भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद, दोहरी भाग्य रेखा। फिर देखिए स्ट्रांग एक सन लाइन, और यहीं पर से कुछ सूर्य रेखा के ब्रांचेस, ये देखो एक स्ट्रांगली बने ये वाले, क्या जबरदस्त है। और आगे भी आपकी सूर्य रेखा सी बन रही है। तो इस आधार पर व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र को लेकर एक्यूरेट रहते हैं। एक नौकरी की प्राप्ति आपकी जिंदगी पर तो अवश्य ही होती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। उसके बाद यहां से एक स्ट्रांग मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग जो कि आपके हथेली पर बन रही है।
ये थी पॉजिटिव चीजें। उसके उपरांत चीजें कहाँ कमी, मस्त खतरनाक प्रोग्रेस लाइन जिंदगी के लास्ट तक, तो प्रोग्रेस लाइन भी बहुत ज्यादा शानदार आपके हथेली पर मौजूद है, इवन जानदार प्रगति के योग, ये तो फिर नेक्स्ट लेवल है, नेक्स्ट लेवल। तो ये कुछ पॉजिटिव अवस्थाएं आपके हथेली पर मौजूद थी जिसके रिगार्डिंग आपके जिंदगी पर अच्छे ही फल देखने को मिलते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। और इसके एक एक के फल को बताया जाएगा, तो वीडियो काफी महत्वपूर्ण है। इतनी बढ़िया पॉजिटिविटी जिसके हाथ पर भी रहेगी वो तरक्की जिंदगी पर क्यों ना करे, बहुत ही आराम से करेंगे और बहुत अच्छे अमाउंट में करेंगे। स्ट्रांग आपकी सारी प्लैनेट्स, तो मूलतः ग्रहों का स्ट्रेंथ अच्छा है, तो हथेली राजयोग कारक है, ये भी एक पॉजिटिव अवस्था है। तो ये थी इनकी पॉजिटिव अवस्थाएं। अभी इसके उपरांत हम चर्चा करते हैं नेगेटिव चीजों की तरफ। तो अभी चलते हैं नेगेटिव चीजों की तरफ। तो सबसे पहले चीज देखिए, इनकी हथेली पर ना कंटिन्यू बेसिस पे आपको कुछ राहु रेखा दिख रही होगी, तो ये कहीं ना कहीं इंसान को परेशान करती, इसकी परेशानी की बहुत सी वजहें होती हैं। मान लो कुछ स्वास्थ्य को लेकर कभी परेशानी कर देगी, फाइनेंशियल लॉस को लेकर परेशानी कर देगी। हालांकि आपकी भाग्य रेखा और बुद्ध रेखा और जैसी हथेली की कंडीशंस थी तो ये धन के आगमन के मामले में तो दिक्कत नहीं करेगी, लेकिन खर्च की स्थिति को जरूर बना देगी। अब कहने का संबंध है कि थोड़ी सी आपकी ऐसी राहु रेखा जिनकी हथेली पर भी रहे, ये स्वास्थ्य से प्रभावित रहते हैं, भ्रमित रहते हैं, पेट की परेशानी चलती है और नाना प्रकार की कुछ ऐसी परेशानी आपके ज़िंदगी पर आ जाती है जो आपको तकलीफ देती है आपके ज़िंदगी पर, ये समझ लो आप। तो तकलीफ देने वाली परेशानी राहु रेखा इंडिकेट करती है। तो यहां पर से इस केस में ऐसे जातकों को स्वास्थ्य की परेशानी ज़्यादा परेशान करती है, जिसको हम लॉस ही कहते हैं कहीं ना कहीं। अब स्वास्थ्य को लेकर मैंने विशेष टिप्पणी इसलिए करा क्योंकि बाकी सारे ही प्लैनेट्स आपके हथेली पर अच्छे हैं और मनी मैनेजमेंट के भी अच्छी रेखाएं आपके हथेली पर मौजूद हैं। इस आधार पर यह पैसे के संदर्भ में तो दिक्कतें नहीं करेंगी, लेकिन स्वास्थ्य प्रभावित रहेगा। तीस साल के बाद राहु रेखा ज़्यादा सक्रिय थी, तो तीस से लेकर अभी तक हर साल में कोई ना कोई परेशानी आपके ज़िंदगी पर ज़रूर से आती होगी, जिसको लेके काफ़ी परेशान रहते होंगे, काफ़ी भ्रमित रहते होंगे आप। मेजर प्रॉब्लम तो नहीं, लेकिन प्रॉब्लम होती ही रहती है जिसको लेके इंसान प्रभावित रहते हैं। तो पहले नेगेटिविटी तो ये थी, इसके रिगार्डिंग मैं आपको उपाय दे दूंगा। बाकी एक मोल आपके ज़रूर बुद्ध फिंगर पे बना है और बुद्ध फिंगर आपके अंदर की इम्यूनिटी को दर्शाती है, आपके स्ट्रेंथ को दर्शाती है, आपकी समझदारी को दर्शाती है। तो यहां पर से हो सकता है कभी कभार निर्णय गलत हो सकते हैं, गुस्सा ज़्यादा आ सकता है, इरिटेशन ज़्यादा हो सकता है। अगर इसको मैं लिंकअप करूं तो एक तो स्वास्थ्य से आप प्रभावित है, दूसरा बुद्ध पर मोल, तो कहीं ना कहीं आप स्वास्थ्य को लेके ज़्यादा चिंतित रहती होंगी या स्वास्थ्य प्रभावित रहता होगा, उसके वजह से इरिटेशंस काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलता होगा आपके खुद के ज़िंदगी में, खुद के नेचर में। तो ये चीज़ें हो सकती है, इसके रिगार्डिंग में मैं आपको उपाय दे दूंगा। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप इसको करें।
और दूसरा, सिर्फ भगवान की पूजा तो करो, भोलेनाथ की पूजा तो करो, बाकी कुछ एडिशनल उपाय भी मैं आपको दे दूंगा। एक आपको जो मैंने भोलेनाथ का बताया, बताया आराधना करने है, तो वो आपके लिए तो काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगा। इसके उपरांत भी कुछ चीजें करनी है तो वो मैं पर्सनली आपको जरूर बता दूंगा। तो ये इनके दो नेगेटिविटी थे, बाकी तो कुछ वैसे कुछ खास थे नहीं, बहुत नॉमिनल नॉमिनल से थे, वो अभी मैं क्लियर कर दूंगा चीजों को जब स्पष्टता के साथ दिखाऊंगा। तो अभी इनके प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखो पॉजिटिविटी तो आपके हाथ पर बहुत ज्यादा शानदार है, ऐसे व्यक्ति जिंदगी पर तो आगे बढ़ते ही बढ़ते बढ़ाई आप, आप बढ़ी ही हैं, आपके भाग्य से उन्नति हुई ही है और आगे की जिंदगी भी आपकी बहुत मस्त खतरनाक है। इस चीज का परिचय अभी जस्ट किए दूंगा मैं एकदम जबरदस्त तरीके से। तो देखो फेट लाइन को तो मैंने दिखा दिया, ये तो जिंदगी के लास्ट तक है, तो भाग्य का चिंता तो नहीं करना आपको। उनचासवें साल की आयु, इसके बाद भी आपकी भाग्य रेखा अच्छी सक्रिय है, तो यहां पर से भाग्य का फल तो मिलता ही मिलता है। अभी मेन जो है हाईलाइट वो आपकी जीवन रेखा है, यहां पर से क्या चीजें समझ में आ रही है। तो बचपन से ही लेके चलते हैं आपकी जिंदगी को। अच्छे परिवार में जन्म होता है ऐसे व्यक्तियों का और काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइन थी, तो आपके जन्म के बाद भी घर में तरक्की हुई होगी। डिग्री पूरा किया, कुछ दबाव थे बचपन में, वो नॉमिनल थे। और आपकी उन्नीसवें साल में एक दिक्कत थी, फिर तकरीबन एक बाईसवें में दिक्कत थी, चौबीसवें साल से प्रगति के योग थे, फिर यहां पर एक दिक्कत आपकी तकरीबन सत्ताईसवें साल में थी, अट्ठाईसवें उनतीसवें में एक बड़ी प्रगति के योग थे, वहीं पर से एक नॉमिनल राहु रेखा थी, वो बहुत नॉमिनल थे, इसके साइड इफेक्ट तो जिंदगी पर नहीं आते। और ये जो है ना, ये सब प्रोग्रेस लाइन ही है आपके हथेली पर, तो इसको लेके कंफ्यूज भी नहीं होना। उनतीसवें तीसवें में एक प्रोग्रेस लाइन थी, फिर एक राहु लाइन हो गई आपके तैंतीसवें में, फिर एक पैंतीसवें में हो गई, फिर तकरीबन आपके एक छत्तीसवें में हो गई, फिर तकरीबन एक सैंतीसवें में, फिर तकरीबन एक चालीसवें में बढ़ी थी। तो ये कुछ राहु रेखा आपके जिंदगी पर चालीसवें साल तक एग्जैक्टली थे, लेकिन बीच बीच में प्रगति के योग थे, तो कहीं ना कहीं चीजों को कवर अप कर रही होंगी ये। खर्च की स्थिति बनती होंगे, लेकिन पैसे कहीं ना कहीं से आ जाते होंगे। फिर तकरीबन एक चौवालीसवें में थी, फिर तकरीबन एक आपके सैंतालीसवें में थी। तो इस समय आप प्रभावित रही हैं अपने जिंदगी पर, लेकिन प्रगति का योग थे, तो ये बहुत खुशी की बात है। और फिर तकरीबन एक उनचासवें साल में भी है, यहां भी थोड़ी बहुत प्रभावित मुझे आप दिख रही हैं। और एक लास्ट आपका राहु लाइन बावनवें साल में है, फिफ्टी टू ईयर्स, फिफ्टी, हाँ ये फिफ्टी वन का मान लो आप, फिफ्टी वन फिफ्टी टू का। तो इसके रिगार्डिंग तो मैं आपको उपाय दे ही दूंगा। यहां पर से एक प्रोग्रेस लाइन है तो ज्यादा चिंता नहीं करना। नॉमिनल प्रॉब्लम्स आएंगे, लेकिन प्रॉब्लम्स तो जरूर आएंगी। इसके रिगार्डिंग मैं आपको बता दूंगा, वो काफी अनिवार्य है आपके लिए जो उपाय मैं आपको दूंगा। फिर आपकी देखो एक जबरदस्त प्रगति आपके जिंदगी पर तिरपनवें साल में, ये बड़ी खतरनाक है, बड़ी खतरनाक तरक्की है। यहां पर से जिंदगी पर आगे बढ़ने के बहुत अच्छे चांसेस हैं। चौवनवें साल में भी है, फिर तकरीबन एक छप्पनवें में भी है, फिर तकरीबन एक बासठ में, में, में भी है। बासठ के बाद तो फिर कुछ अलग ही लेवल की तरक्की है आपके ज़िंदगी पर, मतलब कंटिन्यू हर साल दो साल में प्रगति, और कोई राहु लाइन नहीं है, कुछ बड़ी बड़ी लाइंस भी हैं। साठ के बाद कुछ यात्राएं भी हैं और उसके बाद तो गजब की प्रगति के योग है, इसके पहले भी बने हुए हैं। और एक बहुत खुशी की बात है कि राहु रेखा आपके हाथ पर नहीं है, तो यहां से कुछ ज्यादा ऑब्स्टिकल नहीं है, तरक्की ही ज्यादा आपकी दिख रही है जिंदगी के लास्ट तक। तो फिर तो बस कुछ ही समय आपका तकलीफ दे है, उसके बाद तो जिंदगी पर अच्छी चीजें बनी रहेंगी। अब स्वास्थ्य को लेके अभी कुछ समय तक तो परेशानी रहेगी, इसके रिगार्डिंग तो मैं आपको रेमेडीज वगैरह जरूर से दे दूंगा, उसको करने की भी आवश्यकता है। बाकी आगे की जिंदगी आपकी काफ़ी अच्छी है, खुश हो जाइए, मस्त हो जाइए। और साथ ही साथ कुछ अवेयरनेस ज़रूरी है, स्वास्थ्य का केयर ज़रूरी है, एक्सरसाइज टाइम पर होना भी ज़रूरी है। तो ये, ये चीज़ अपने डेली दैनिक जीवन में आप ऐड करो, बाकी तो कोई चिंता मैं नहीं देख पा रहा हूँ। तो ये इनके आगे की ज़िंदगी के विषय में प्रश्न था जिसको मैंने अभी कवर किया। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायरिस पाम है तो मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं। मूलतः स्क्वायरिस पाम वाले व्यक्ति अच्छे ही पद पर देखे गए हमेशा। बाकी प्लैनेट्स में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, तो पैंसठ परसेंट राजयोग का फल हो रहा है। जिंदगी काफी अच्छी बीतती है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। गुलाबी या धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है। फिर चलिए आगे। स्ट्रांग आपकी थंब, स्ट्रांग थंब, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय कराता है। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति भी बहुत शानदार है। डिजायर्स के बहुत ही अच्छे लाइन से तो पहले जिंदगी को सेट करना था, फिर बहुत कुछ करना है। ये आपकी हथेली मुझे कंप्लीटली बता रही है। इस आधार पर व्यक्ति करते भी है। यहां पर से कुछ आपके स्क्वायर्स वगैरह जरूर इंडिकेट हो रहे हैं। तो यहां पर से क्या होता है ना कि इंसान बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं चीजों को लेके, बैठना नहीं चाहते, किसी पर डिपेंडेंट होना नहीं चाहते। फिर एक यवा आकृति आपके हाथ पर मौजूद है, तो जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी जरूर से मिल जाएगी, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। हल्की हल्की इच्छा शक्ति में थोड़ी कमजोरी मुझे दिख रही है, ये बहुत नॉर्मल है, इसको लेकर साथ चिंता नहीं करना। और थंब पर, इनके थंब पर एक चक्र बना हुआ, ये बहुत बहुत उम्दा, बहुत उम्दा चक्र। तो यहां पर से इंसान झुकने वाला नहीं होता। अगर इंसान के अंदर कोई बात बैठ गई, मतलब कोई चीज बैठ गई, तो फिर उसको दिमाग से भी नहीं निकालता। और कहीं ना कहीं मैनेज करने की कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है, रूल करने की कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है, चीज़ों को हैंडल करने की क्षमता बहुत ही अच्छी है। ये व्यक्ति को कंट्रोल में रख सकते हैं बहुत ही आराम से। और जबरदस्त थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो थंब तो वाकई लाजवाब है आपका।
फिर चलिए आपके हथेली पर यह देखो, समझदारी की लूप भी काफ़ी अच्छी बनी हुई है, तो ऐसी महिलाएं बहुत ज़्यादा समझदार होती है, नो डाउट। बाकी फिंगर पे खड़ी लाइन है तो यहाँ पर से दिल की बहुत अच्छी है, दिल में तो कभी किसी पर के लिए कोई गलत भावना नहीं है, और थोड़ी इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी है, जब गुस्सा आएगा तो रूडनेस भी आ सकती है, और गुस्सा यूजलेस की तरह नहीं आता, कुछ गलती को ही देख के आता है। बाकी खड़ी लाइन से आपकी अच्छाई का परिचय करा रही है, ऐसे इंसान बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, नो डाउट। और बाकी आपकी बृहस्पति की फिंगर हल्की टेंड कर रही है, तो धार्मिक आस्था अच्छी है, ये छोटी ये बड़ी है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती है, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। सन और सैटर्न के अटैचमेंट है, तो व्यक्ति कैलकुलेटिव तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं नियमित रूप से। पहले फैलेंस सारे अच्छे हैं तो व्यक्ति कहीं ना कहीं सक्सेसफुल अपनी ज़िंदगी पर जरूर बनते हैं। सूर्य फिंगर लंबी है, इसका मतलब ही होता है कि इंसान बहुत हिम्मती है, नो डाउट। बुध फिंगर तकरीबन फर्स्ट फैलेंस तक है, तो अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे। कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल है, और फिंगर लंबी खड़ी है तो काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी मुझे आपके हाथ से दिख पा रही है। तो इस आधार पर व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। तो इस सारे फिंगर के विषय में महत्वपूर्ण बातें थी। अभी मैं आपके पाम पे चलता हूं, प्लैनेट्स पर चलता हूं। तो ये आपके बृहस्पति, तो बृहस्पति है वैसे अच्छी, प्रारंभिक समय थोड़ी दिक्कत थी, तो नॉर्मल पारिवारिक समस्याएं या नॉर्मल स्ट्रगल्स को आपने जिंदगी पर देखा है पारिवारिक संदर्भ में, और ये प्रारंभिक समय में। फिर तो बृहस्पति अच्छी थी, उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान की तरफ परिचय करा रही थी। आप जहां भी रहेंगी, जिस भी संस्थान में रहेंगी, वहां पर आपको वैल्यू मान सम्मान तो जरूर से मिलेगा। बाकी कुछ लाइन्स आपके हथेली पर बने हुए परोपकार वाले, तो बड़े परोपकारी किस्म के व्यक्ति आप, सेवाभावी नेचर है, दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा ही तत्पर है। और कुछ लाइन्स है तो घर के मेंबर्स से अनबन, घर के मेंबर्स में बहुत से लोग आते हैं तो हो सकता है नेचर मैच ना करता हो, यहाँ पर से ये चीज़ें हो सकती है, या आपको यश ना मिलता हो या सामने वाले की तरफ से सम्मान ना मिलता हो, जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान रहती हो। ये एक नॉर्मल इसकी प्रॉब्लम रहती है, नॉर्मल प्रेडिक्शंस रहते हैं, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी बृहस्पति अच्छे तो इंसान अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाते हैं, बड़े ज्ञानी किस्म के इंसान हैं आप, बड़े समझदार हैं, बड़े सच्चे व्यक्ति हैं आप। तो जबरदस्त बृहस्पति, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती, नो डाउट। बाकी स्ट्रांग आपकी फेट लाइन, मतलब बहुत ही अच्छी, और घर से दूर का उन्नति भी था, बाकी स्ट्रांग जबरदस्त, और बड़ी बड़ी यात्राएं भी होंगी इस केस में। और फेट लाइन का अच्छा होना ही इस चीज़ का परिचय कराता है कि ज़िंदगी का लास्ट तक आपका बढ़िया समय बीत रहा है, नो डाउट। ये चीज़ आपने समझ लिया। और बाकी देखो तो एक लाइन ऑफ एजुकेशन, बहुत समझदार, समझदारी हद से ज़्यादा है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी के तहत करते हैं, इसमें भी कोई संदेह नहीं है। बाकी सूर्य पर कुछ प्रॉपर्टी के तो बड़े अच्छे योग है, एक यहाँ पर से बना, फिर देखो एक आपकी अड़तीस साल के बाद बनी, एक तकरीबन यहाँ भी देख लो आप छत्तीस साल के बाद ये वाली भी कंप्लीटली है। मतलब मल्टीपल प्रॉपर्टी के एक से ज़्यादा योग है, तो व्यक्ति की प्रॉपर्टी तो बनती ही बनती है। सारे योग जो है ना मल्टीपल प्रॉपर्टी के एक से ज़्यादा ही बनेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है।
एक रही या चार रहे, चार रहता है तो योग प्रबल होते हैं, अर्ली एज से प्रॉपर्टीज वगैरह का सुख मिलने लगता है। बाकी ऐसे लोग एक से ज्यादा ही प्रॉपर्टी बनाते हैं, नो डाउट। तो ये चीज आपने समझ लिया। बाकी कुछ ट्रायंगल्स भी आपके सूर्य पर्वत पर जरूर मौजूद है, तो यहां पर से भी यह प्रॉपर्टी के योग को दर्शाती है। एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ट्रायंगल यहां से हो गया, ये भी प्रॉपर्टी के योग को दर्शाती है, ये तो बड़ी गजब है। दो ट्रायंगल हो गया। बाकी देख लो यहां पर से भी एक लाइन जो जा रही है आपकी मंगल की तरफ, ये भी प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाती है। और एक जबरदस्त सूर्य रेखा दो दो ब्रांचेस के साथ, यहां भी देखो तो इस आधार पर व्यक्ति के पति के संपत्ति का अच्छा साथ और पिता के भी, और यहां से भी एक आपके ट्रायंगल बना, जबरदस्त सूर्य रेखा, जबरदस्त खतरनाक माइंड ब्लोइंग सूर्य रेखा आगे भी एक्सटेंड कर रही है। तो इस आधार पर व्यक्ति को सफलता तो मिलती ही मिलती है, नेम फेम तो मिलता ही मिलता है। तो जबरदस्त लाइन आपके हथेली पर। फिर सन मरकरी बहुत अच्छा है, ऐसी महिलाएं घर को संभालने वाली, घर को चलाने वाली होती हैं। सन और मरकरी अद्भुत और जबरदस्त खड़ी लाइंस, तो व्यक्ति बहुत क्रिएटिव है, बहुत समझदार भी हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी के तहत करते हैं, नो डाउट। बाकी सन मरकरी का अच्छा होना, ऐसी महिलाएं घर को चलाने वाली, संभालने वाली होती है, नो डाउट। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। स्ट्रांग मार्स मतलब दोनों ही मंगल तो कमाल का है, एनर्जेटिक बहुत ज़्यादा। इसी मार्स के दम पर आपकी इतनी राहु रेखा आपको कुछ बिगाड़ नहीं पाए, नहीं तो प्रॉब्लम्स और ज़्यादा ही बढ़ते। बाकी कुछ हल्के फुल्के धोखा के योग थे वो नॉर्मल थे। बाकी ये कुछ लाइंस है जो कि आपकी मंगल को पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रही हैं। खड़ी लाइंस कहीं पर भी खराब नहीं होती, तो यहाँ पर से कुछ पॉजिटिविटी ज़रूर इंक्रीज कर रही हैं। बाकी दोनों ही मंगल आपका बहुत ही खतरनाक अमाउंट में है। इस आधार पर व्यक्ति को एनर्जी बहुत अच्छी प्रदान होती है। कितनी बड़ी भी प्रॉब्लम्स आ जाए तो इंसान कहीं ना कहीं इन चीज़ों को फेस कर लेते हैं, नो डाउट। तो मंगल की स्थिति अच्छा होना प्रॉपर्टी के सुख को भी दर्शाती है, और आपकी मंगल तो माइंड ब्लोइंग है हथेली पर। फिर हार्ट लाइन भी काफ़ी अच्छी है, थोड़ी इमोशनल है, तो ये अच्छा चीज़ है, आप में इमोशनल नेचर है। इसका मतलब क्या होता है ना, इंसान भावुक है, अपने पारिवारिक दृष्टिकोण को लेकर मैनेज करने आता है, और विष्णु योग का फॉर्मेशन है और दिल के भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, लेकिन स्ट्रिक्ट पर्सनालिटी भी है आप, क्योंकि आपकी कुछ ट्रायंगल्स है और नॉमिनल इमोशनल है, तो मतलब स्ट्रिक्ट पर्सनालिटी होती है आप, और हमेशा ही कोशिश करते हैं ज़िंदगी ठीक से बीते, इसके लिए अथक प्रयास आपका रहता है। बहुत ही स्ट्रांग महिला है आप, और स्ट्रांग आपकी माइंड रेखा, मतलब ज़बरदस्त, एक से ज़्यादा माइंड रेखा का ब्रांचेस खुल रहा है। ये तकरीबन आपके पचास साठ के साठ साल के बाद है। बाकी माइंड रेखा हार्ट लाइन तो क्या ही गजब है, एकदम अद्भुत और जबरदस्त आपकी ट्रायंगल यहाँ भी है, यहाँ भी देख लो, यहाँ भी देख लो, तो पॉजिटिविटी इंक्रीज ही कर रही है इस केस में। इंसान को दिल दिमाग का अच्छा ही बल प्रदान होता है उनके लाइफ पर। तो माइंड रेखा हार्ट लाइन बहुत ही शानदार। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी, स्ट्रांग आपकी चंद्रमा, और चंद्र पर से कुछ लाइंस जो आपके चंद्रमा को सपोर्ट सी कर रही हैं।
तो इस आधार पर व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ तो होता ही होता है। यहाँ पर सभी कुछ लाइन्स है, बाकी ये घर की दूर की यात्राएं को दर्शाती हैं। ये भी चंद्र से जुड़े हुए कार्य को दर्शाती है। पर्सनालिटी बहुत अच्छी होती है और मैनेजेबल पर्सनालिटी होती है, मैनेज करने वाली पर्सनालिटी होती है और पैसे की फ्लो जिंदगी पर अच्छी बनी रहती है। ये सब बेसिकली यात्रा के लाइन्स है जो बेसिकली जिंदगी पर यात्राएं रहती हैं। केतु पर्वत पे एक फिश तो बन रहा है, आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, यहाँ एक ट्रायंगल सा भी बन रहा है और आपकी जबरदस्त शुक्र पर्वत है, ये मैं दिखाता हूं अभी। तो चंद्रमा बहुत अच्छा है, पैसे की फ्लो जिंदगी पर बनी रहेगी, कोई टेंशन मत लेना आप। शुक्र बड़ा जबरदस्त रहता है, हस्बैंड की तरफ से धन लाभ और प्रॉपर स्क्वायर्स आपके शुक्र पर मौजूद है, एक से ज्यादा। तो व्यक्ति को लग्जरी लाइफ का सुख तो मिलता ही मिलता है और अच्छी स्तर पे मिलता है। और मनी मैनेजमेंट के क्या ही गजब लाइंस, तो व्यक्ति की जिंदगी पर पैसे की दिक्कतें तो नहीं रहती। पैसे तो बहुत आते हैं इस केस में, बहुत ज्यादा आते हैं। कुछ नॉमिनल स्ट्रेस थे प्रारंभिक समय, वो नॉमिनल ही थे। बाकी प्रॉपर लग्जरी सुख के लाइंस, ये तो फिर नेक्स्ट लेवल है। और जबरदस्त शुक्र मतलब लग्जरी का सुख, पर्सनैलिटी काफी अच्छी होती है और हस्बैंड काफी सपोर्टिव, काफी कमाऊ होते हैं, नो डाउट। फिर देखिए आपके स्ट्रांग मार्स, मंगल का अच्छा होना आपके एनर्जी को दर्शाता है। टेंशन के लाइन तो है, व्यक्ति काफी चिंतित रहते हैं और बड़ी मोटी मोटी लाइंस है। तो यहां पर से चिंता की स्थिति तो मुझे बहुत ज्यादा दिख रही है, तो चिंता कम करो। बाकी ओवर पराक्रमी आप अगर इसको ओवरकम करना चाहेंगी, चिंता कम करना चाहेंगे तो बहुत ही आराम से इसको आप कर पाएंगे, जिसको कम करें। बाकी मंगल पे कुछ ट्रायंगल से इस सारे प्रॉपर्टी के योग को ही दर्शाते हैं। और स्ट्रांग मार्स लाइन मतलब एक से ज्यादा, और जीवन रेखा तो उतनी बढ़िया, तो कहीं ना कहीं सपोर्ट तो करी ही मार्स लाइन ने आपको, नहीं तो इतनी ज्यादा राहु रेखा थी कि जिंदगी सर्वाइव करना बहुत ही तकलीफ देह हो जाता। तो कहीं ना कहीं मंगल रेखा ने आपको सपोर्ट तो कराई है, तो आगे भी आपको सपोर्ट करेगा ही करेगा। आयु दीर्घायु है। अभी चलिए फेट लाइन, फेट लाइन बहुत ही अच्छी है आपकी जिंदगी के लास्ट तक है, दोहरी अमाउंट में साथ ही, और आगे भी बस छत्तीस के बाद भी खतरनाक है, इवन जबरदस्त है और जिंदगी का लास्ट तक बढ़िया है, तो भाग्य का दिक्कत नहीं है। और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग तो मैं एक से ज्यादा ही दिखा दूं आपके हथेली पर, ये तो कंप्लीट है, ये तो कंप्लीट है। कुछ इरिटेशंस के लाइन है, तो ऐसे व्यक्ति को गुस्सा जल्दी आता है, गुस्सा कम करो। बाकी कुछ ट्रायंगल्स आपके हथेली पर, ये सारी आपकी पॉजिटिविटी को दर्शा रही है। और बुध रेखा तो मतलब अद्भुत है, नेक्स्ट लेवल, नेक्स्ट लेवल बुध रेखा। व्यक्ति बिजनेस प्रोस्पेक्टस से अच्छे होते हैं, नहीं तो पैसे बहुत आते हैं इस केस में, बहुत ज्यादा आते हैं। और एक देखो यहां पर से एक लाइन money triangle, एक ग्रेटर ट्रायंगल, दोनों ही केस में बहुत अच्छी है। और साठ के बाद तो प्रगति के योग तो इतने खतरनाक है, मैं क्या ही बोलूं। तो जबरदस्त हथेली, शानदार हथेली, और सूर्य पर्वत पे एक हल्का स्टार सा भी जरूर बन रहा है, मतलब गजब गजब आप डिजर्व करती है जिंदगी पर, हर एक सुख आपको, हर एक सुख सुविधा मिलेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।